लोकेल खेनी कोईलों ने ने बाकी कोईलों। आजी आमार भारोतिय जनतापार्टिर पोर कमितीर एखन बोईठा कनुस्तितो हुए। केंडिय मंत्री हर्भानंदो हुन्वाल आमार प्रभारी हरीज रिवेदी उपस्तित ठाके। भवेश कोलिता दांगोरियाई यात्खभापोतित्तो करे। सेप्तेम्बर महरपरा आमार जी हदोईस्षता अभिजान आरम्ब होब। हे हदोईस्षता अभिजान और प्रट आजी आमी दिघलिया कोई अलुसना करू। आरो राज्यत जाते एवार हदोईस्षता अभिजान हम्पुन्न भावे खफल होई। तार कारने आमी एटा बुठ पज्याए लेके। आमी आमार काज्य खुसी बा कर्म खुसी बनाई लोईसु। आरो खेई विखए आजी कोर कोमिटीर बोईठकत आमी दिघलिया कोई अलुसना करू। इयार उपरियो कोर कोमिटीर बोईठकत आगोंतो पंसायत निर्वासन हम्पुर्केव। पारंभिक अलुसना होई। आरो तार लगे लगे। आमार आही बोलुगिया उपनिर्वासन केटार उपरोट। आमी किशु आलुसना करू। किन्टो जिहेतो उपनिर्वासन तारिख नित्धारन होआ नाई। खेईकार ने आजीर आलुसना तो हंगठन उपरोटे हिमाबद्ध ठाके पार्थी भित्तिक आलुसना तो आजी आमी नकराको यासील। जेतिया निर्वासनी आयुगे दिन घुखना करीबो तेतिया आमी पार्थी भित्तिक आलुसना करीन। आमार राज्योखभात रामेसर तेलीडांगोरिया आरो मिसनरंजन दास दुई गराकी बिना प्रतिदंडितारे निर्वासित्तो होल। आजी कोर कोमिटीर बोई ठकत आमी दुई गराकी लोए आमार अभिनांदनों जासी खिद्धान तो गहन करीद। पोर कोमिटीर आजी मुटा मुटी एखेनी आलुसना हुई शेल। कि बाजोडी आपुनाल के खुधी बखुजे खुधी बखुजे। कि बेहीगत हुई खुधी तु घुटाना हुई गोड़। मैं बारे बारे को हैसु। आरू ए कथातु मा अजी आकोएबार रिपीट कोरीसु। जे लुकहभा निर्वाशनर पिसत राष्ट्रिय राजनितित हुआ एता जितो पोरिबे आरो धुगुरिद अरे लुकहभा निर्वाशनर एता विखेख डलर पिजयर पिसत आमार राज्यत किसु बैक्तिये अपराज्यनित कामकाज़त तत्पर होयुथा आमी देखा पाईशु आरो प्राइ बाइस्ता घटना अगठ हंगोटित हुए जोआकाली धिंग तेस्पूर गोखाएगाउटु एनेकवा घटना हंगोटित हुए एटु नहाई जे एनेकवा बिखिप्त घटना आन जिला होमुहतु नहाई। किन्टु हठाते एड़नर घटना बिलाक बाहीजु आमी देखा पाईशु आरो तार परिपेखित आमी लगोलोगिया कठुर हिद्धान तो हमुहु आमी जोद जेनेके पारू आमी लोईशु मए भाबो जे राजनोयितिक पिष्ट पुख कोटा नाठाकिले एगह चटना बिलाक कमी जबुु। किन्ट जे टिया राजनोयितिक पिष्ट पुख कोटा है सोशीईल मेदिया टेओलु का खमठन जनुआ होई हाहख जनुआ होई ते तिया अपराधिया हाहख पाई आरो अपराधिये हाहक पाले ए घटना विला खमाजत ब्रिद्धी हई। आरो अपराधिये हाहक पाले ए घटना विला खमाजत ब्रिद्धी हई। आरो अपराधिये हाहक पाले ए घटना विला खमाजत ब्रिद्धी हाहक पाले ए घटना विला खमाजत ब्रिद्धी हई। आरो अपराधिये हाहक पाले ए घटना विला खमाजत ब्रिद्धी हाहक पाले ए घटना विला खमाजत ब्रिद्धी हई। जोडि आजी हो बिठी सीट कुनु यू पी पी एले कोई जय नहाए नो आमी बीजेपी लोगत मित्रता कोई। आलूसाना होगो। किनो जिहेतो आगोते हो केतियां मित्रता हुआ नाए काउंसिल इलेक्षन अथे कारने हैं अमी नाई हुआ बुली खुईशो। एटु कुनु राज़नोईतिक नोतुन खिद्धान तो नहाए जय हथात आमी की बाटा खिद्धान तो लोग। अधि अधाना कुईदाया रू नादो हैुआ। सचु एलेक्षन अथे सबेश शबरलगत अलोशना कोडी थे कीगो। आरू पतिक्टू कथाते मुख्षम होंते है पतिक्रिया घ्यार प्रोईजन नाथाके। क्या急 करत सुनlier bepawn क्या कुट। शब्या नाथ सबीन मुख्यों औरेक्षन शेश मेंद्री लिए। ए्सåन नाथ स büy Wyatt लिया कि माति आरफ Your आरफ इस ते क्स आरेख करतितू मेनस्ईट अध्रेक्षन श्याशन of the Constitution of India. National Conference Manifesto has clearly said that they are for constructive dialogue with the Pakistan. National Conference has also said that they want to have trade with the Pakistan. National Conference has also said in their manifesto that those who were involved in the stone pelting and various heinous crimes against the civilian and police, they will be taken back to the government service. National Conference Manifesto has also said that they will withhold or they will discontinue the reservation given to the Dalits, Gujaras, Gujaras, Bakrawals and Pahari Communities. National Conference has also said that they will change the name of Sankarasaria Hill. National Conference has also said that they will continue to patronize directly or indirectly the separatist voices. So, under the circumstances, if Congress join hands with the National Conference, it is presumed that Congress party has endorsed the National Conference Manifesto. And National Conference Manifesto is nothing but anti-India documents. It is a pro-Pakistani document. It is a document of few fundamentalists. Now, whether Congress or Rahul Gandhi androze it. Now, Rahul Gandhi went to Faruk Abdullah's house and basically androze the manifesto of the National Conference. Congress party has gone too low. And they are compromising with the integrity and unity of this nation. They are compromising with the sacrifice of our martyrs. They are undermining the heroic sacrifice of our armed forces. So, we would like to silence Congress party that whether you are doing this just to gain that some kind of share of power or you are doing it to demoralize our armed forces. Whether you endorse that divisive agenda of national conference. I think Congress stand exposed today. Congress was against the interest of India. They are against the interest of India. And they will continue to be against the interest of this great nation. You see, Congress party has been exposed last few months continuously for their dubious agenda. You have seen Rahul Gandhi having pictures with the American Muslim organization. The protagonist of the American Muslim organization who is clearly against India. You have seen the kind of meetings, kind of seminar Rahul Gandhi has addresses and kind of the people who attended it. The relationship between George Soros, his gang and Congress party is not new now. All this has been exposed thoroughly. But I did not expect that Congress party will go that low to compromise with the unity and integrity of this country. They will join hand with a pro-Pakistani organization. They will undermine the sacrifice of our armed forces. So, these are very sad developments. The principal opposition party, if they start doing or joining hand with the anti-Indian forces, then our democracy will have no future. Whether it is ruling party or principal opposition party. We must strengthen unity and integrity of this nation. We must stand with our armed forces. We must stand with the pro-Indian people. The question pertaining to the means that the custodial death of the Prime Act is being questioned by a section of the media. You see, you see, every death is unfortunate. But if somebody jumps on, I cannot help them. But I must say that every death is unfortunate. And I have also asked police to inquire the incident properly. But our quest for justice will continue. We will bring every other person involved in this crime to the justice. Sir, you talked about when you think you said you can tell in these areas, you can tell us what is important and you can see in this particular? The pattern is same. The timing is also after the looks of an election. This is, this you can interpret with some kind of resurgence of a particular political party in the particular, among the particular voters. These are all, the trend is clear, pattern is clear, where from they are getting encouragement, all these are clear. So these are the challenges which Assam has to face near future. And our people has to be strong. Our people has to be united. And we must identify who is our friends, who is our enemy. You see, I have seen again and again, that in 12 to 14 district in Assam, we are in minority. The trend is simple. They do those kind of, they basically initiated this kind of activity, so that our people leave and come out of that place. This is not crime against, this is not crime against women only. This is links to the encroachment of lands. Because once these activities are done, the next step people started feeling insecure and they leave that area. This is the pattern they are doing it for last 10-15 years. First you institute a crime, instilled a sense of insecurity among the Assamish people and they start to leave one by one that area. Now Dhing, what has happened? There is tremendous pressure on the local Assamish people. There is tremendous pressure on the local Assamish to leave that area. Today the Assamish people has been reduced to 10 percent. Because of the continuous criminal activity, people are leaving home, people are selling lands and the other people, other section of people are occupying their place which is being vacated by the indigenous Assamish people. If you look at the situation specifically in Dhing, last few years, there are continuous pressure on the local Assamish people of the Dhing to leave the place. And this incident of rape, this incident of molestation are only not linked with the crime against women. These are being used as a weapon to get the land vacated by our indigenous people. Ijeera Niya number one is researchers. So, my concern to the supply of depression is not to give me weapons, but I don't think that the little person is in the way they say that the country cannot be and the people are famous at their own goals. Where now this situation cannot sustain, make it vulnerable and the people are negative. Come on, I don't think that anything can happen in this. बंगाली बिरुद्धे हो बा आमार निजर बिरुद्धे हो आइन हातात नुतुला कोई आमी आमार ओहिंखारू गनतान्तिक नितिरे आमी आमार काम बिलाग पोरी जबो लागे। सोलीशन होई से अखमिया जाती एकटा होई थियो दिया। से भिती गस्तो कोरिठका होई से जाते खेक अखमिया खेनी उतार प्रावुलाया है। एदिन धिंग अखमिया खविद्वतार पिठो भूमिया असीले। आजी तारे तेया 2000 अखमिया मानु हो नाइ। धिंग ताउनक बात दिले। ताट आरो अखमिया मानु नाइ। अठोसो गुटे गाउबिला कर नाम साबो गुटे अखमिया नाम। गोटी के ए घटना तो अकल धर्खनोर घटना बुली धरी न लबू। इयार पीसफाले एता डांगोर हरोजम्त रहसे। बर्पे ताट एता घटना जोदी होई। ताट आपुना लुके देखा पाबो घटना बुर मार्जीनोद होई। तामने जी गाउड डेमोग्राफी सेंज आरम्भ होई से घटना बुर ताते होई ठके। कियो ताट अल्रेडी आमार मानुए माती विक्री कर आरम्भ कोरी से। हुलोस्तुल लगाई दिला मानुए घरेरी घुसी आहे तो माती खेनी खुनकाले विक्री होई जाए। इयार लगट माती विक्री एता डांगोर हरोजम्त लुकाई ठके। आजी है मुआ अपना धिंगत जीजनी स्वाली लगत घटनातु होल। परियाल तुए मुख आजी जनाई से जे त्याहोलो कारू धिंगत ठकी बनुखुजे। तार मेने की आता हफल होई गोल। पास भीगा माती गोल। आर माती दू कुने किनी बो। एने क्वा अधुद डाम त्याहोलो के आगबर हाई दिये। जी माती डाम पास लाग टोका पंशास लाग टोका दिंबली कोई दिये। तेटा मानुहें आरो किमान देरी रोखी ठकी बो। ठीका से जोडी पंशास लाग टोका माई पाये जाओ नगाव टाउनात माती हे दुखर पाम। गोटि के मानुहें पंशास लाग टोका तू लोईले। आजी आमार जेने कोई मा कोई शुई यूएस तियेमर। आजी विएस-टियेमर हाधाया घीमान प्रतिवाट कियो होई से से कान बहूत बुधी जिभी। बहुत हिसको हो दंगर ढगर दंगर दन्मारती शाकरीदेदेशेだ नहे प्रतियेम भीन॥ान हाधाया जोसादिशाक गोड किमा कर दनॉत किमे भीन॥ास Leonard खमटाबिलाक सीव ठोयाशे, बित्तियोग हमटाबिलाक आमार हतर प्राव उलाइगोयाशे, आरो तार खुजुग लोयाशे, आजी एजे किसमान मानो धरात करे, क्राइम होये, बेस्त अब दा उकिल त्याओ लुके ठीयो कराई दिये, आरो आमार भीक्तिम फेमिली ये उकि आखी जाये, आमार काने तो कुनो ना हे, एकार ने जी बिलाक मानो है, मुख़ाली कोई थेकर राजनिटी करे, राजनिटी करे, एकि यारे राजनिटी रखुए, आरो आपकुना लुके जाने, जी बिलाक जगात मुरू पूपुलर्यरिटी कांग्रेसोत कोई कम नहाये, म पूर्लोगत भालु आजिव महीबूर जागत तोले मोर मीटिंघोनी वात्री सुली जोजार मानु आजिव राती आही जाबु जोट राज्दिती कोडिले डेखार खोटी होई ता अमी राज्दिती नो करू कठा तो इमाने कुरिबर काने पठाई शेलो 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 काने पठाई काने शेलो काने शेलो में क्या कर पाता हूं लोग तो माइनरती बनी रहा है अभी मैं लॉज कुज लाया हूं प्रोटेक्ट करने के लिए देखिए तो कभी सूरुष तो नहीं हो सकता हो तो जटना मेरे से हो सकता मैं कर रहा हूं काफी उसके लिए सैलेंज भी है तकलिव भी है प्राइवेट परसनेल काफी तकलिव है उसके लिए मेरा फैमिली सब को गाली देता है काल रहा है अपना भी तकलिव हो रहा है वेकिन सहन रहा है सर जोब विए सब्सक्राइब सांपिड सौर। कहां कहां सब्सक्राइब सब्सक्राइब परफे आफे आप आप some crime against women has come down by 100% in the last three years. So things are improving, but this crime against women, what I have described, the real intention is not against crime against women, real intention is much more bigger, that is what I am trying to understand. But these are very very serious things. . कथाबूर गवांतित बम ना पाई, बर्पेता, खठेबारी, जोनिया, बागबरत्थ का अखमिया मनुभिला कर लोगत कथापा तीबो, मोई कुवा कथाखे निये तेहों लुके कोबू, एटो मोई कुवा कथा नहाए, बर्खेत्री, मुकालमवा, जिमान अखमिया मनुआ जिलेगे मन अंखिका का वुकालमवा, जिलेटा तेहाए, बर्खेत्री, मोई कुवा कथाखे निये तो ट्यो कर लुकस्वा नियो कोई हासी लू तो सोचल मेडिया कोरी, ट्विटर कोरी, उपलूंगा कोरी, अचो तो बदलाबोन वारी. Do you think that they are being mostly controlled, the tactics of being the... No, no, no. In Assam, this is a design which is on for last 30 years. That is why Assam agitation happened. So nothing, I do not want to subscribe this to the Lade and some radical. It is not. But in Assam, this is happening from last 30-35 years. We have identified radicals now. But in 1979, Assamese people has warned everybody that this is going to happen. Because we are facing this situation continuously. That's why it's all for us to have a flag for you. There's nogestions that we are at all. It will not work for you. I believe that we are in Israel or in houses, 우리는 engaged in Bangladesh. So I will ask you to repeat. But last 30 days, I just felt that I'm gonna test this. Last 30 days, I gave you a daily Twitter, आजी सारी डोरःळुन सनक्ठार करणा आतो है अपना को फोडतेशाए। आजी लास्ट दूमा धोरी नहले माई टुईटर नीदू, माई टुईटर दी असीनु आजी रातीपव दुजन बांगलादेशिक आमी करिम गण जवप्रा धोरी पूस्ट कोरीशो किनो ताते मसला नाई काने प्रस्णन उठे किनो हिंदू बंगाली तो खुडी ना मुस्लिम बंगलादेशिक आमी धोरी यसु किला अपना लुग तो यह प्रस्णन उठे खुड़ा नहीं मुर नाम खुडी ले तो महिव अपना नाम खुडी ना मुर नाम खुडी साज अलाल मुई साज अलाल को अपय तेवाव यसुयरी को भूलगी यह से मुर नाम खुडी हिमों ठरविस्ट्राकों मॉई हाथ भार को मूर नाम हिमोंठर भीस्ट्राकों याद आको पेस्क्लाब बहार की दोर कारा से, भाई निजोर नाम तु है, कोई से बेलेगर नाम तु तु खुआ नाइ? दिल्ली में कोई भी मेटू थोड़ा जेनोराज है इसलिए मैं नाम नहीं पूछता हूँ दिल्ली थांगवाटिक मेलाद प्रस्ण करार अगटाई नाम कोब लेगी वह जे मूर नाम अनिरोद भोकल मॉय रिपाब्लिक ती भीरप्रा कोब लागे ने नाए लागे ने नाए तो इयात नाम तू खुद हुटे के नेके प्रेस क्लाब है मुद बया पभो पारे डिस इस ती बया प्रेकर नाम मुत्हा आ नाम क्यों तू भूद हुतन मारे डिसमें नाम तो नाम द जाने ले प्पलाद गुदू ऀफीड़ा नाम थे पूर्णाम प्रेस कंफायंट्सट प्रेस कंफायंट्स जीकुन जार्नेलिस्ते क्वेस्चन करा अगटे नीजर नाम तौर नीजर अनुस्तान तौर नाम को बलागे नहीं आप भी नेशनल तीवी में बटाईया लागे ने नाए चो खेटु है मोई कोरी सो नाम तो उड़ात पुर्गी जाए ने आजीर प्राम और प्रेस कंफाइन्स अट मोई हाज्जूर कोरी अपनालुकर रिक्वेस्ट कोरी सो जै पठाम नाम तो कोई मोई क्वेस्टन कोरी बह राहूल गांधीर प्रेस कंफाइन्स अट्रो माने सीनी पाले हो नाम तो कोई बीजे पिर्ट्रो माई प्रेस कंफाइन्स अट्रो नाम कोई प्रस्ण खुडे नाम कोई प्रस्ण खुडे नाम कोई प्रस्ण खुड़ा तुए ता पार्ट अव ता प्रतुकल मुरू दरकार मुद पिछट कही जाना आपने पोटी दिन रहाए था नेकोले पोटी दिन ना है आर मॉख्या निखे जान। नाम तो कोई निवा है ने राष्टाए घाते कुनो पोर्टेल है जेटी आलेके DIPR रेजिस्टेशन ना है पोर्टेल तो तो CMR प्रेस कॉंफाइंड साथ आही बहु ना लागे लागे जाने जेटी आलेके INPR रेजिस्टेशन ना है अमारू तो सिकॉर्टी रिक्सासे ना तो सिस्टेम और मानुहे प्रेस कॉंफाइंड साथ आहे सब्तु ना है तो कुनु पठानाए प्रेस क्लाबे मुरू पटे दिसीशन लोई दिले आरे बाबा मुरू पटो डिसीशन लोई शे लोई शे किनो साज अलान लोर्पो डिसीशन लोब पारीवने ना है जानाम जानाए बिरुद्या तो अठाकोब मानुहे भाय करया दूर्भाई को एट वे भबुद्या साथ 7 किलोमेटर एलिवेटेद रोड एटो आमी गुटे टाउन टो आमी अटा अग्प्लिट एलिवेटेट रोड़ मज़ग अनिवख फुझिसू इतुल कोस्तास अरां 1200 कोष नाट एजी प्रोजेट अजी प्रोजेट अजी प्रोजेटर फस्त देमोंस्त्राशन तो मय दिसू राइट से बनाई से बिप्रोड दू बिगा मती लैन अकुझिशन थाकि प्रोज से बिगन ही लोड़ु इधther पेर्स की लूवेटा से राइट सी प्रोजेट प्रोजेटो में है तूव्रा नागह् को ए प्लैंतु देखुआ बाजी गधुलियुमा इंसेक्ट मातिवधिसो कभा कभा I'll ask him that if possible you can also be present to have a idea how we want to do ए जोदी दांगर पोजेक्ट कोरिवा परू then this small small irritation will be over आरो मौय जिमान्दु आमी परिशु विदाओ मेसिव डेस्ट्रक्शन अलपन अलपन कोरी कोरी आमी प्रोजेक्ट कोनाईशु जोड बहुत बेशी कंजास्ते आमी ता दभू लेकार अरू बेवस्ता कोईशु कोटिके if everybody agree we can take up that project and we can complete in 2.5 years so you can also have a look but that is a preliminary drawing we will complete the finally final structure in next two months of time because you can also have a look but that is a preliminary drawing we will complete the final structure in next two months of time because you can also have a look utility has to go underground so allah technical techno feasibility reporter kamutha ki bo but we are very seriously we are pursuing this manna ito ene koi jiwa katha na hai mai paitek masse mai yaya review laun loy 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 we have prepared the project and at a expected level of a mi anisho jake bhohut land acquisition na hai bhohut building na bhañe alap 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 touch kori jake aami kanto kori diva paru kumbha kumbha building on only cantilever will be touched but main buildings will be spared tene kya mi bona isho yabhar aje first drawing to my aam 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 p kakalag dekhua isho godhule saitatma aaru alap manuhag matiyani dekhua bohko isho raikshar engineer bilak yate ashe jodi generally silsvara manuhay bhaabya jaya it is ok they tell you we can take up the work in next year so this is the brief outcome of my visit to borak dhali hindus are fighting and staying in bangladesh last one month we have not detected a single hindu people but we are arresting in last one month thirty five muslim inflation so always we we blame hindu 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 it is not the correct today also i tweeted we we arrested two people in karim gansh and we pushed them back yesterday night so there is no record akhmate hak sob jagat maniya bhavya khali hindu yek bayak ambur gohi tete jimanta last moi trees did not every day i put it on tweet we have intercepted and pushed them pushed them back and fortunately unfortunately they are all belongs to one community not from hindu community hindu is fighting and no hindu is trying to come to india hindoos are only requesting our prime minister to impress upon government of bangladesh to ensure security ito kutu moitu aje last dui maas bangladesh at gandagurha parma khup closely observe kuriyasho akhmat ajanu hindu khumabha sheshtha kara nahi jee khumabha sheshtha kuriyashe muslim anu kakala ishe but not for assam to go to bangalore and tamilnadu asam is being used as a corridor aji rati pao moitu iddi sho aji rati pao aami pathai du sho and sab kuriyan ganja te dhori yasha kite ajanu hindu aami dhori go parane to hindu are dying fighting aru em anubila ke to ahi ba khuji le ke ti eva ahi ba pari jate na at the time of partition tiyanu kya bangladeshwa nija janmabhomi buli bhavya karane tu aahan asile so we should have respect to them tippura karimganistan by train to bangalore tamilnadu sir tippura governmente udhori yasha aami udhori yasha bsf udhori yasha kino bangladeshwa textile industry to bonhu arp isha taat involvedhaka labor vila they are moving towards kamilnadu he has seven hundred train cadres and very good network of well-wishers he is well-wishers not the well-wishers of the country then with bangladesh this stability so he has his power we cannot undermine his power but police should have more power to control the incident so it is not that alpha is a dying organization it is not that alpha like i will not say that kya hai alpha ka kush tehi hai mei nahi bolonga alpha ka jarur kush hai satsa unka cadres hai behut sada weapons hai unka technology hai unka paas sare kush hai toh ishi liye we should not undermine our opponent and last three years it is peaceful we will try to see that it is continue to be peaceful but police burua it is not that you can just have a phone call and call him for discussion it is a tough call some day will success can you also express comment about this after fifteen day government in the government they can have a safe place i mean i have not said alpha i said that northeast insurgency situation might change with the hasina government going because bangladesh if a government is installed which is empty India then definitely we will have a problem but let us wait and watch because election is to be conducted abhi tak election hua nahi hai election ho ne ka baad hi maalum parega ki kaisa sarkar umha bana hai abhi kush bolna thura sa premature ho ga jab tak suna ho jaega uska baad hi hamko pata parega ki bangladesh ka halat kaisa ho ga and what will be the probable implication of that in India how it will impact sometime you never know there may be a more good government might come after direction who may be more pro-India than said hasina also but we have to keenly watch the development of bangladesh because it will have an immediate repercussion in the north eastern they will use phong puis bahandai fi baad hi hao hithang ithang iaa hongkawai ithang iaa hongkawai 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 arach tender kawai hongkawai hongkawai प्रभान। आप्रबदार्वार्टर्ब थान हमारे बैठेक में भागिये हैं उनको भी हम स्वागत सर्मा करना है हमारे व्रा के सब भिस्ता बने हैं, उनको भी हम स्वागत करते हैं तुन कुछ था आज ता बैचर मातरम, बंडे मातरम, सुचलां सुपलां मालया जसी कला सस्य सामला मातरं पंडे मातरं सुब्र जोस्मा पुलकित यामिनी पुलकु सुमित रुमदल सुमिनी सुहासेनी सुमदूर भासेनी सुकारां प्रदा मातरं पंडे मातरं बंडे मातरं मारत नथा को शेडिये इसान